Hasan Khan Mewati story. I Hasan Khan Mewati ने बाबर का प्रस्ताव ठुकराकर कहा था कि अब हमारी मुलाकात मैदान ए जंग में होगी। वीर देशभक्त सपूत, जिससे बाबर भी घबराता था, बाबर के खिलाफ जमकर किया था युद्ध। अलवर राजस्थान वीर सपूतों की भूमि है। राजस्थान के रजवाड़ों ने कई युद्ध लड़कर इस भूमि को गौरवान्वित किया है। मेवात के वीर योद्धाओं में सबसे शीर्ष पर महाराणा प्रताप का नाम आता है। कहा जाता है कि अकबर महाराणा प्रताप के नाम से कांपता था, लेकिन आज हम आपको मेवात के ऐसे वीर के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे अकबर का दादा बाबर भी घबराता था। जिससे बाबर भी घबराता था, उस महान राजा का नाम था हसन खां mewati. हसन खां mewati अलवर राजधानी के राजा थे। अमर शहीद राजा हसन खां mewati नाम की किताब लिखने वाले इतिहासकार सद्दीक मेवा लिखते हैं कि हसन खां mewati सोलहवीं शताब्दी के महान देशभक्त राजा थे। अकबरनामा में उस समय के जिन चार योद्धाओं का वर्णन है, उनमें से हसन खां mewati एक हैं। राजा हसन खां mewati ने कभी विदेशी अतिक्रमणकारियों के साथ कोई समझौता नहीं किया। उन्होंने देश की खातिर हिंदू राजाओं का साथ दिया था। पानीपत की लड़ाई में बाबर का सामना किया। हसन खां mewati ने पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की पहली लड़ाई में इब्राहिम लोदी का साथ दिया। उन्होंने विदेशी अतिक्रमणकारी बाबर के खिलाफ अपनी सेना उतार दी। इस युद्ध में बाबर ने mewati के पुत्र को बंधक बना लिया। इस युद्ध में लोदी हार गए, लेकिन mewati नहीं हारे। वे बाबर के खिलाफ लड़ने के लिए राणा सांगा के साथ मिल गए। देशभक्ति की मिसाल थे mewati हसन खां mewati, वतन परस्ती की मिसाल थे। हसन खां mewati भारत माता के वो सच्चे सपूत थे जिन्होंने बाबर को रोकने के लिए अपने राज्य की कुर्बानी तक दे दी। एक दिन mewati को बाबर का पैगाम मिला। उसमें बाबर ने मजहब की दुहाई देते हुए उससे मिलने का प्रस्ताव दिया। बाबर ने इसके साथ mewati को कई और लालच दिए, लेकिन mewati ने उनका पैगाम ठुकरा कर देशभक्ति को चुना। इसके बाद बाबर ने धमकी देना शुरू किया। बाबर ने लिखा कि मैं तुम्हारे पुत्र को रिहा कर दूंगा, तुम मेरे से आकर मिलो। इस पर mewati ने जवाब दिया कि अब हमारी मुलाकात युद्ध के मैदान में होगी। फिर हुई खानवा की लड़ाई। खानवा की लड़ाई मेवाड़ के राणा सांगा और बाबर के बीच हुई। उस समय हसन खां mewati की देशभक्ति देश भर में प्रसिद्ध हो चुकी थी। हसन खां mewati ने इस लड़ाई में राणा सांगा का साथ दिया। पंद्रह मार्च पंद्रह सौ सत्तीस को हसन खां ने राणा सांगा के साथ मिलकर खानवा के मैदान में बाबर के साथ जमकर युद्ध किया। अचानक एक तीर राणा सांगा के सिर पर आ गया और वे हाथी से नीचे गिर पड़े। फिर सेना के पैर उखड़ने लगे तो सेनापति का झंडा खुद राजा हसन खां mewati ने संभाल लिया और बाबर सेना को ललकारते हुए उन पर जोरदार हमला बोल दिया। राजा हसन खां mewati के बारह हजार घुड़सवार सिपाही बाबर की सेना पर टूट पड़े और उन पर भारी पड़ते दिखे। फिर अचानक एक तोप का गोला राजा हसन खां mewati के सीने पर आ लगा और mewati लड़ते लड़ते वीर गति को प्राप्त हो गए। अब वापस याद कर रहे हसन खां mewati की वीरता भरी गाथा लोगों तक पहुंचाने के लिए अलवर में हसन खां mewati का पैनोरमा बनाया गया है।
इसके बाहर उनकी घोड़े पर सवार एक प्रतिमा लगाई गई है। ये पैनोरमा एटी फाइव लाख की लागत से बना है।